अलमोरा मेडिकल कॉलेज में पहले से डॉक्टर रूप की भारी कमी है बावजुद इसके सरकार ने मेडिकल कॉलेज के बेच अस्पताल में तैनात अब 12 सेनिर रेजिडेंट डॉक्टर रूप का एक साथ पितौरा गड़ ट्रांसफर कर दिया सरकार के इस फैसले के विरोध में ट्रांसफर हुए डॉक्टर कारे बहिश्कार पर चले गए हमारी मांगे पूरी करो ट्रांसफर ओडर गैंसल करो डॉक्टर रूक आरोप है कि पूर में ब्रैंड के तहट उन्होंने एक साल की सेवा मेडिकल कॉलेज में दी जिसके बाद दुबारा रीन्यूवल के आदेश शाशन के ओर किये गए इस साल के ब्रैंड के तहट उनकी पांच महने की सेवा अभी बाकी है डॉक्टर रूक आरोप है कि पूर में बॉंड के तहट उन्होंने एक साल की सेवा मेडिकल कॉलेज में दी जिसके बाद दुबारा रीन्यूवल के आदेश शाशन के ओर किये गए इस साल के बॉंड के तहट उनकी पांच महने की सेवा भी बाकी है लेकिन पूर में आदेश को दरकिनार कर अब ट्रांसफर का नया आदेश जारी कर दिया गया वी आपकी एक साल की सेवाएं यहीं पर निरैश की जा रही है अब सर जैसे उस आदेश को चार मेने बीच चुके हैं और हमारे बॉर्ण अबदी पूरे उन्हें केवल पांच मेने बादी रहे हैं इस पांच मेने के टाइम पर इन्हों के पुर्ध जितना आसोचन दिया गया था उसी के साब से यहां पर निरंतर की बदादे कि डॉक्टरों के ट्रांसफर के बाद मरीजों को दिकतों का सामना करना पड़ रहा है बेस अस्पताल में एक मात्र रेडियो डागनोसिस डॉक्टर विनीता आर्या का भी ट्रांसफर कर दिया गया जो से अस्पताल में अल्ट्रासांट से वा ठप पड़ गई अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर के लिए यूट्प चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आईकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद